Welcome back friends, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel healing pearls 777 में। आइए देख लेते हैं आज के दिन के लिए आपके Spirit Guide आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, लाइफ के किस एरिया में गाइड करना चाहते हैं और क्या बताना चाहते हैं। उससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप मेरे वीडियोस देखते हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक सब्सक्राइब तो बनता ही है, कर लीजिएगा प्लीज़। और अगर आप मुझसे पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, आप उस फॉर्म को भर सकते हैं। आपका जो भी जवाब आएगा वो आएगा आपकी ईमेल पे। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक भी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आइए देर न करते हुए देख लेते हैं आज के दिन के लिए आपके Spirit Guide आपको क्या मैसेज दे रहे हैं और लाइफ के किस एरिया में गाइड करना चाहते हैं। तो आपके लिए जो पहला मैसेज आया है वो आया है manifest for a creative life, यानी कि अगर आपको क्रिएटिव लाइफ चाहिए तो आपको एक अच्छी ज़िंदगी चाहिए तो उसको आपको Manifest करना चाहिए। आपके लिए दूसरा मैसेज जो है वो है फ्रेंड्स का। वीडियो पॉज करके इत्मीनान से अपने लिए कोई भी एक मैसेज चुन लीजिएगा। मैं आपको मिलती हूँ आपकी रीडिंग पे। Welcome message one, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपकी रीडिंग में। तो जिन लोगों ने भी manifesto for a creative life का मैसेज चुना है, यानी कि आपको मैनिफेस्टेशन करना चाहिए अपनी क्रिएटिव लाइफ का, अगर आपने ये मैसेज चुना है तो आइए देख लेते हैं आपकी Spirit Guide आपको यहाँ क्या बताना चाहते हैं। सबसे पहले तो आपके Spirit Guide आपसे ये कह रहे हैं कि अगर पिछले काफ़ी वक्त से आप कुछ शिकायतें कर रही हैं, कुछ आ, कुछ आपकी ना शिकायतें हैं, कुछ आपके गिले शिकवे हैं उनसे या यूनिवर्स से या डिवाइन से, तो वो आपको ये कह रहे हैं कि वो नहीं कीजिए, क्योंकि अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो सबसे पहला सवाल आपको खुद से करना चाहिए कि क्या अपनी लाइफ को, उस लाइफ को Manifest करने के लिए जो आप जीना चाहते हैं, आप अपनी तरफ से कोई कदम उठा रहे हैं सिर्फ प्रेयर करने के अलावा या फिर यूनिवर्स से हेल्प मांगने के अलावा। क्योंकि जब भी आप अपनी लाइफ में कुछ चेंज चाहते हैं और आप यूनिवर्स से प्रेयर करते हैं तो उसके लिए आपको चाहे एक छोटा सा कदम ही सही लेकिन वो उठाना होता है, यानी कि उस दिशा में आगे बढ़ने के लिए आपको एक कदम कोई ना कोई उठाना पड़ता ही है। तो क्या आपने वो कदम उठाया है, क्या आप उस रास्ते पे चले हैं अपनी उस लाइफ को Manifest करने के लिए? तो ये सवाल आपको पहले सबसे पहले खुद से करना चाहिए। तो आपके Spirit Guide भी आपसे यही कह रहे हैं कि अगर आप स्पेसिफिकली कोई शिकायत कर रहे हैं तो आपको शिकायत नहीं करनी चाहिए। आपको सबसे पहले अपनी उस लाइफ को, अपनी लाइफ में उन चीज़ों को Manifest करने के लिए आपको कोई ना कोई प्रयास करना चाहिए। और या फिर अगर आप Manifest नहीं कर रहे हैं, यानी कि आप चाहते ही नहीं हैं कि आपकी लाइफ में कुछ चेंज हो जाए, या फिर जैसे वो होता है ना कि कुछ तैयारी नहीं कर रहे हैं, या फिर आप चाहते हैं कि चेंज हो जाए लेकिन आप कोई तैयारी नहीं कर रहे हैं, उसके लिए कुछ प्रिपरेशंस नहीं कर रहे हैं, उसके लिए वेलकमिंग नहीं हो रहे हैं, उसका स्वागत नहीं कर रहे हैं, तो भी प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पे आपके Spirit Guide आपसे कह रहे हैं लाइफ में जो जिन चीज़ों में आप जीना चाहते हैं, जिन चीज़ों में आप बढ़ना चाहते हैं, उसमें आपकी कोशिश यही होनी चाहिए कि आप एक बैलेंस बना के चलें, आप अपनी एनर्जीज़ को बैलेंस करें। और यहाँ पे ये कार्ड आपको बैलेंस बनाने के लिए ही कह रहा है, यानी कि आपके अंतर्मन में और आपके बाहरी मन में एक ना दोनों ही दोनों ही जगह पे ना एक समान होना चाहिए, यानी कि जो आप अंदर से सोच रहे हैं वही आप बाहर कर रहे हैं, जो आप बाहर कर रहे हैं वही आप अंदर से सोच रहे हैं। एक अलाइनमेंट की नीड है, एक आपको बैलेंस बनाना है, एक आपको पुल बनाना है, यानी कि अंदर से बाहर का रास्ता आपका ऐसा हो जिसमें कोई विघ्न बाधाएँ ना हो, ऐसा हो जिसमें कोई अड़चने ना हो। आपके माइंड में आपके फ्यूचर को लेके चीज़ें बहुत क्लियर, जैसे कहते हैं ना बहुत शार्प होती हैं चीज़ें, तो बहुत ना शार्प तरीके से आपके माइंड में ना वो चीज़ें क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए। आपको एग्जैक्टली पता होना चाहिए कि आप अपनी लाइफ में चाहते क्या हैं। अगर वो आपको पता होगा तो आप अपनी लाइफ में अच्छी चीज़ें Manifest कर पाएंगे और अपनी लाइफ को भी अच्छे तरीके से आप Manifest कर पाएंगे। पास्ट लाइफ्स का मैसेज है आपके लिए यहाँ पे, दोनों ही कार्ड मेजर अरकाना से रिलेटेड हैं। तो अगर आप अपनी लाइफ के पास्ट को लेकर या पास्ट लाइफ्स को लेकर कुछ परेशान हैं, कुछ लोगों के लिए ये ऐसा भी है कि पास्ट लाइफ्स का मैसेज है तो डेफिनेटली यहाँ पे कुछ कर्मास हैं जो कि इंक्लूड्स हैं, इंक्लूड हैं आपकी, इंक्लूड हैं या उनका ना इन्वॉल्वमेंट है आपकी लाइफ में, जो कुछ भी इस वक्त चल रहा है इस टाइम पीरियड में, उसमें ना उन कर्मास का, आपके पास्ट लाइफ के कर्मास का इन्वॉल्वमेंट है, या फिर जो आपके इस लाइफ का पास्ट है उसमें से किसी, किसी कर्मा का ना इन्वॉल्वमेंट है। कुछ ऐसे लोग भी इंक्लूड हो सकते हैं उसमें जो कि आपकी पास्ट लाइफ से, यानी कि इस लाइफ के पास्ट से रिलेटेड हों, या कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो कि अदर लाइफ टाइम से आपके लिए आ रहे हों। लेकिन ये जो कुछ भी आपकी लाइफ में इस टाइम पीरियड में चल रहा है वो कहीं ना कहीं आपके पास्ट लाइफ से रिलेटेड ज़रूर है। आपकी लाइफ में जो कुछ भी चल रहा है इस टाइम पीरियड में आपको उस पर थोड़ा सा गौर करना चाहिए। अगर आपको लगता है कि आपकी, आपके ये चीज़ें ना पास्ट से चली आ रही हैं, पीछे से चली आ रही हैं, तो आपको कोशिश यही करनी चाहिए कि उनको किसी ना किसी लेवल पे ना रिजॉल्व करने की कोशिश करें, उनसे थोड़ा सा ना आगे बढ़ने की कोशिश करें और थोड़ा सा अपने आप को संभालने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। क्योंकि यहाँ पे चीज़ें ना आपके लिए बदल रही हैं, यहाँ पे आपके लिए चीज़ें चेंज हो रही हैं और ये चेंज आपके लिए कहीं ना कहीं अच्छे के लिए है, यानी कि ये चेंज आप भी कहीं ना कहीं इंटरनली चाहते हैं कि आपकी लाइफ में आए, इस बदलाव को आप होते हुए देखना चाहते हैं, इसलिए बदलाव भी आपकी लाइफ में आ रहा है। या कुछ चीज़ें ऐसी हो रही हैं जो कि पास्ट से चली आ रही हैं, या बार बार आपको कोई फीलिंग्स हैं, आपकी कोई इमोशंस हैं, कोई ऐसी बात है, कोई ऐसी घटना है, ऐसी चीज़ें हैं जो कि बार बार ना आपको हिट करती हैं। अगर कुछ भी ऐसा है कि बार बार चीज़ें आपको हिट करती हैं या बार बार आप परेशान हो रहे हैं स्पेसिफिकली किसी पर्सन को लेके, किसी थॉट को लेके या किसी ऐसी सिचुएशन को लेके जो कि आपकी लाइफ में एक आपके पास्ट का हिस्सा थी और आप फिर भी परेशान हैं, तो आपको उन चीज़ों पे एक गौर करने की ज़रूरत है, क्योंकि इस वजह से ना एक ब्रेक बार बार आपकी लाइफ में लग रहा है। अपनी लाइफ में ये बैलेंस बनाना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि इससे कहीं ना कहीं ना आपको एक सेटबैक लग रहा है। अगर आप ये बैलेंस बना लेते हैं, अपनी लाइफ को Manifest करते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें आप कर पाएंगे अपनी लाइफ में आगे, क्योंकि ये चीज़ें कहीं ना कहीं आपका अटेंशन मांग रही हैं, आपसे एक क्रिएटिव साइड आपको उभारने के लिए कह रही हैं। और बाहर से आने वाली आवाज़ों के लिए बहुत बहुत मैं क्षमा चाहती हूँ क्योंकि बाहर चल रहा है कुछ कंस्ट्रक्शन वर्क, तो उस पर मेरा कोई जोर नहीं है।
और अगर आप अपनी चीज़ों को बैलेंस कर लेंगे, एक क्रिएटिव वे में चीज़ों को देखने की कोशिश करेंगे, अपनी पास्ट की जो भी चीज़ें हैं उनसे उभर कर अपनी लाइफ को एक रीस्टार्ट करने की कोशिश करेंगे, तो बहुत कुछ अपनी लाइफ में आप Manifest कर पाएंगे। आपके लिए ऐसा भी हो सकता है कि चीज़ें होते होते उसमें एक रुकावट आ जाती हो, चीज़ों में रोक लग जाती हो। अगर कुछ ऐसा हो भी रहा है तो ये इसलिए भी हो रहा है कि शायद ना आप उन चीज़ों में अभी तक बैलेंस नहीं कर पाए हैं जिनमें ना आपको अपनी लाइफ में एक बैलेंस ले आना चाहिए था। तो बिल्कुल अपनी क्रिएटिव लाइफ को Manifest करना आपके अपने ही हाथों में है। जितनी जल्दी आप इन चीज़ों को समझ पाएंगे उतनी जल्दी आप इन चीज़ों को कर पाएंगे। यहाँ पे आपके लिए मैसेज है व्हील ऑफ फॉर्चून का, ये है चैनल मैसेजेस का टैग। तो आपके लिए आया है व्हील ऑफ फॉर्चून, यानी कि आप अपने भाग्य से, अपने भाग्य में वो सारी चीज़ें लिख सकते हैं जो कि आप अपने कर्मों द्वारा चुनते हैं अपने लिए। यानी कि आपको कुछ ऐसे कर्मा करने हैं। ये कार्मिक कार्ड है और ये कार्ड भी आपके लिए कार्मिक ही है क्योंकि व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड है ये। ये क्लियरली आपको इस बात को बता रहा है कि आपके फेर में भाग्य तभी बैठ सकता है, आपके पक्ष में चीज़ें तभी हो सकती हैं जब आप ना कुछ कर्मास उसमें इंक्लूड करते हैं। क्योंकि यहाँ पे आपको ये कहा जा रहा है कि आपको भाग्य के भरोसे नहीं बैठना है कि भाग्य में क्या लिखा है, जो लिखा है वो होगा। आपको अपना भाग्य का जो रचयिता है आपको खुद बनना है। आपके भाग्य में क्या लिखा होना चाहिए उसकी कलम आपके अपने हाथ में है, वो आपको ही लिखना है। अपनी कलम को उठा के आपको ही अपना भाग्य लिखना है। आप हैं वो रचयिता, आप हैं वो राइटर जो कि अपनी कहानी खुद लिखेंगे। इसलिए अपनी कलम को किसी और के हाथ में ना देते हुए, किसी और का, किसी और के भरोसे ना बैठते हुए अपनी, अपना कलम उठाइए और अपनी कहानी को लिखना शुरू कर दीजिए। जैसे ही आप अपनी कलम उठा के अपनी कहानी को लिखना शुरू कर देंगे, आपके पक्ष में चीज़ें होने लग जाएंगी। इस सारे मैसेजेस का मतलब सिर्फ यही है कि आप अपनी लाइफ में वो चीज़ें क्रिएट कीजिए जो कि आप अपनी लाइफ में लाना चाहते हैं, जिन खुशियों में आप जीना चाहते हैं, जिन बातों में आप खुश होना चाहते हैं, वो आपके अपने ही हाथ में है। जिस तरफ आप पहिए को घुमाएंगे उसी तरफ घूम जाएगा, क्योंकि इस वक्त जो आपको चलाने के लिए जो स्टीयरिंग है वो गॉड ने आपके हाथ में दे दिया है। ये टाइम पीरियड वो है जब आप अपनी लाइफ में कुछ बड़ा क्रिएट कर सकते हैं और क्रिएट करके उसे अचीव कर सकते हैं। तो ज़रूर देखिएगा कि आपके लिए मैसेजेस किस तरह से आपके लाइफ के किस एरिया में आपके साथ रेजोनेट करते हैं और किस एरिया में आपके काम आ सकते हैं, क्योंकि ये, ये तीनों ही कार्ड आपके लिए मेजर अरकाना के कार्ड है और ये कार्ड है आपके लिए माइनर, ये भी कार्ड मेजर अरकाना में आता है। एक्चुअली चारों ही कार्ड मेजर अरकाना के आप समझ लीजिए। अगर मेजर अरकाना के कार्ड हैं तो आपकी लाइफ की बड़ी चीज़ों की और बड़ी घटनाओं के बारे में बताते हैं, यानी कि इन चीज़ों का आपकी लाइफ पे बड़ा गहरा असर पड़ने वाला है। चीज़ों में बैलेंस लाइए, लाइफ का कोई सा भी एरिया हो, पास्ट की किसी भी चीज़ में उलझे हुए हैं उससे बाहर निकलिए, अपनी चीज़ों को समझकर रीस्टार्ट करने की कोशिश कीजिए। अगर किसी चीज़ में सेटबैक लग रहा है तो बहुत तेज़ नहीं भागिए, प्रॉपर प्लानिंग करके स्टेप बाय स्टेप चलिए, धीरे धीरे कदमों से चलिए। जो भी लिखना चाहते हैं अपने भाग्य में, कलम आपके हाथ में है, जो चाहे लिख सकते हैं, लेकिन प्रयास आपको करना ही होगा। बहुत बड़ा मैसेज है ये, अगर आप समझ पाएँ तो इसको इम्प्लीमेंट अपनी लाइफ में कर पाएँ तो आपका आने वाला समय बहुत बहुत शुभ हो। कमेंट बॉक्स में अपने स्पिरिट गाइड को thank you कहना नहीं भूलिएगा। Thank you so very much. God bless you all.
Welcome message to, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपकी रीडिंग में। तो जिन लोगों ने भी फ्रेंड्स का मैसेज चुना है, आइए देख लेते हैं आपके स्पिरिट गाइड आपसे क्या कहना चाहते हैं। और अगर आपको बाहर से या पीछे से वीडियो में कोई आवाज़ें आती हैं तो मैं उसके लिए पहले ही क्षमा चाहती हूँ। बाहर चल रहा है कंस्ट्रक्शन वर्क और उस पर मेरा कोई जोर नहीं है, जिसकी वजह से आवाज़ें हो रही हैं, तो थोड़ा सा उसके साथ प्लीज़ एडजस्ट कीजिएगा। तो जिन लोगों ने भी फ्रेंड्स का मैसेज चुना है, ये मैसेज उनके लिए है। आपके स्पिरिट गाइड आपको ये बोलना चाहते हैं कि आप में से कुछ लोगों के लिए फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं या फ्रेंड्स बनाना बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। आपकी लाइफ का कोई ऐसा एरिया है जिसमें ना आपके कुछ दोस्त आपकी मदद कर सकते हैं, आपको जिस मुसीबत में आप पड़े हैं उससे आपको निकाल सकते हैं। कुछ आपकी लाइफ में ऐसे हालात चल रहे हैं कि कुछ दोस्तों का जैसे असली रूप भी आपके सामने आ रहा है या आ जाएगा आने वाले टाइम पीरियड में। और कुछ लोग ना, कुछ दोस्त आपके ऐसे हैं जो कि आपके मज़े के साथ ही हैं, कुछ दो दोस्त आपके ऐसे हैं जो कि रियल में आपके फ्रेंड्स हैं। आप ना कुछ ऐसे कुछ ऐसे ग्रुप से मुझे घिरे हुए दिखाई दे रही हैं, आपके स्पिरिट गाइड दिखा रहे हैं कि ऐसे ग्रुप से आप घिरे हुए हैं जिसमें ना तरह तरह के लोग हैं। तो ये ज़रूरी नहीं कि सब आपके फ्रेंड्स हों, ये सब आपके फ्रेंड्स कहने को हो सकते हैं, लेकिन ये आपके फ्रेंड्स नहीं भी हो सकते, इसलिए थोड़ा सा अवेयर भी रहिएगा और अपने उन असली दोस्तों को पहचानने की कोशिश कीजिएगा जो कि ना लाइफ के उस टाइम पीरियड में भी आपका साथ देते हैं जब आप परेशान होते हैं या फिर जब आप दुखी होते हैं। अगर आपकी लाइफ में कोई भी दोस्त नहीं है और ये बात आपके साथ रेजोनेट नहीं करती, तो यहाँ पे आपके स्पिरिट गाइड आपसे कह रहे हैं कि अपने लिए अपने जैसे दोस्त बनाइए, इनके लाइक माइंडेड पीपल्स को अपना दोस्त बनाइए, इस तरह के लोगों को अपनी लाइफ में लेके आइए जिनके साथ आप अपनी खुशियों को एंजॉय कर सकें, जिसके साथ जिनके साथ ना आप अपना एक ग्रुप बना सकें, उनके साथ अपनी लाइफ को जी सकें। ज़रूरी नहीं होता है कि आपकी एज के ही बराबर के ही आपके दोस्त हों, कुछ बड़ों को बना सकते हैं, कुछ छोटों को बना सकते हैं। मिला जुला एक ग्रुप बनाइए और उनके साथ खुश रहना सीखिए। यानी कि आपको आपके स्पिरिट गाइड यहाँ अपनी खुशियाँ क्रिएट करने के लिए कह रहे हैं। अगर ऐसा है आपके साथ, ये बात रेजोनेट करती है, तो बिल्कुल पोटेंशियल ढूंढिए उन लोगों में जो कि आपके दोस्त बन सकते हैं। लेजीनेस का मैसेज है यहाँ पे, तो शायद पिछले काफ़ी समय से आप कुछ चीज़ों को अकेले ही इंजॉय कर रहे हैं। अगर कुछ ऐसा है तो भी आपके पास यहाँ पे ऑप्शंस क्रिएट होने वाले हैं। आपको उन चीज़ों से थोड़ा सा उस लग्जरी से बाहर निकल के, थोड़ा सा उस कंफर्ट जोन से बाहर निकल के दोस्तों को ढूंढने के लिए कहा जा रहा है। तो अगर आपको लगता है कि अकेले रहते रहते परेशान या बोर हो गए हैं, तो आपको अपनी लाइफ में ऐसे दोस्त लाने चाहिए जो आपकी लाइफ में खुशियाँ ला सकें। आपको ना अपने अंदर की जो भावनाएं हैं उनको भी बड़े गौर से देखना चाहिए यहाँ पे कि आप ना इंटरनली कैसा महसूस कर पा रहे हैं, जो भी सिचुएशन आपके समय आपके साथ इस वक्त इस टाइम पीरियड में चल रही है या आपके जो भी इमोशंस हैं, आप उनमें एक्चुअली महसूस क्या कर पा रहे हैं, आपको फील कैसा हो रहा है, क्या आप अपने कंफर्ट जोन में खुश हैं या आप अकेले रहते रहते परेशान हो चुके हैं, या फिर आप अकेले तो हैं लेकिन कहीं ना कहीं किसी की कंपनी के लिए, किसी के साथ के लिए आप इंटरनली एक स्ट्रगल करते रहते हैं, आप तड़पते रहते हैं। अगर ऐसा है तो भी आपको कुछ नए दोस्त बनाने चाहिए। यानी कि अगर लाइफ में कभी कोई ऐसा वक्त आपके साथ में आता है जब आपको कोई झटका लगता है या फिर आपके लिए कोई सेटबैक जैसी चीज़ होती है, तो आपको इस तरह के लोगों को अपने आसपास या साथ में रखना चाहिए जो कि आपको मेंटली और इमोशनली सपोर्ट कर सकें, आपका साथ दे सकें। आप में से कुछ लोगों के लिए जिस तरह की यहाँ पे मैसेजेस आ रहे हैं वो ये है कि आप ना शायद कुछ ऐसे लोगों के साथ या कुछ ऐसे लोगों की कंपनी में भी स्टक हैं जिनमें ना आप रहना तो नहीं चाहते हैं लेकिन आप उसमें फंसे हुए हैं, आप, आप उसके अंदर ना उलझे हुए हैं, वो उन चीज़ों से आप ना निकल नहीं पा रहे हैं और आप में से काफ़ी लोगों को ये पता है कि वो कंपनी आपके लिए ठीक नहीं है। अगर ऐसा है कि आपको लगता है आपके लिए वो कंपनी ठीक नहीं है या वो लोग ठीक नहीं है या आपने ऐसे किसी इंसान का साथ दिया है पास्ट में जिससे कि आपको एक गिल्ट होता है, आपको एक डिप्रेशन होता है, आपको परेशानी लगती है, तो आपको उन सब चीज़ों से बाहर निकलने की कोशिश करनी चाहिए, अपने आप को अलग करने की कोशिश करनी चाहिए और उसमें और ज़्यादा उलझना नहीं चाहिए। अगर आपके साथ ऐसा है कि किसी के साथ दोस्ती छोड़ने का आपको अफसोस है या आपको दुख है, तो भी आपको उस भावना में स्टक नहीं होना चाहिए, आपको उन चीज़ों से बाहर निकलना चाहिए और आपको कोशिश ये करनी चाहिए कि आप नए दोस्त बनाएं या फिर जो कुछ हो चुका है उसको अतीत को अतीत में ही छोड़ दें और अगर प्रेजेंट टाइम में भी आपके साथ कुछ ऐसा चल रहा है तो उसको पास्ट में ही छोड़ने की कोशिश कीजिए, उसको अपने प्रेजेंट टाइम में लेकर आप और ज़्यादा नहीं आइए। यानी कि आपके लिए प्रैक्टिकल अप्रोच का मैसेज आया है, ये है चैनल जो मैसेजेस हैं उनका डेक है ये। तो यहाँ पे आपको बहुत क्लियर बात कही जा रही है कि लाइफ में जो भी सिचुएशन आपके सामने या आपके इर्द गिर्द चल रही है, आपके चारों तरफ जिस भी सिचुएशन से आप घि-, आप ना घिरे हुए हैं या आप जिस सिचुएशन में आप परेशान हैं, अब आपको एक प्रैक्टिकल अप्रोच करने की ज़रूरत है। अगर आपके साथ कुछ बुरा हुआ है, किसी ने बुरा किया है, आप, आपने किसी का बुरा किया है, आपके द्वारा कोई ऐसी गलती हो गई है जिससे चीज़ें ख़राब हो गई हैं, आपका कंफर्ट जोन ख़राब हो गया है, या फिर आपके कुछ फ्रेंड्स छूट गए हैं या फ्रेंड्स ने आपको धोखा दे दिया है, आपके जीवन में दोस्तों से जुड़ी हुई जो भी बातें हैं जिनमें अगर आपको दुख है किसी भी वजह से, आपको उस चीज़ में, उस लाइफ के उस एरिया में अब आपको एक प्रैक्टिकल अप्रोच करनी चाहिए। अगर कुछ ऐसा हुआ है जिसमें लोगों ने आपको दोस्त बन के धोखा दिया है तो भी आपको एक प्रैक्टिकल अप्रोच करनी चाहिए, क्योंकि अब आपको बहुत ज़्यादा देर तक उस सिचुएशन में स्टक नहीं रहना है। आपके लिए आगे ग्रोथ है, आपके लिए आगे हैप्पीनेस है, आपके लिए आगे कंफर्ट है, लेकिन उस जोन से आपको निकलना होगा। और जैसे कि मैंने कहा कि जिनके दोस्त बिल्कुल भी नहीं हैं, तो आपको कुछ ऐसे दोस्त बनाने चाहिए जो कि आपकी लाइफ में खुशियाँ लेकर आ सकें, आपको सपोर्ट कर सकें, आपको मोटिवेट कर सकें, आपको संभाल सकें जब आप परेशान हो। नहीं हैं तो बनाइए, और अगर होकर छूट गए हैं तो उनकी एनर्जी में स्टक नहीं रहिए, चाहे कोई आपसे गलती हुई है या उनसे गलती हुई है, आपको उस जगह से मूव ऑन करने की कोशिश करनी चाहिए और वहाँ पे अब आपको और ज़्यादा नहीं रुकना चाहिए। साथ ही साथ ना आपको अगर आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा हीट बनती है तो आपको उसका भी ख्याल रखना चाहिए, इनकी बहुत गर्म पदार्थ आपको नहीं खाने चाहिए। थोड़ा सा अपने माइंड को कूल और काम रखने की कोशिश करनी चाहिए। अगर आपके साथ ये बात रेजोनेट नहीं करती हैं तो ये पाइल आपके लिए नहीं होगा, यानी कि ये मैसेज आपके लिए नहीं होगा। इस, इस मैसेज को साथ में ये भी देखिएगा कि आपकी लाइफ के किस एरिया से ये रेजोनेट करता है और किस तरह से करता है। और सबके लिए अलग-अलग एरिया हो सकता है, सबके लिए अलग-अलग बातें हो सकती हैं। तो अपनी विजडम से ज़रूर देखिएगा कि आपके लिए कहाँ ये बातें फिट होती हैं, आपके लिए किस एरिया में लाइफ की बातें रेजोनेट करती हैं, क्योंकि सबके लिए एक जैसी चीज़ें नहीं हो सकती। अपने स्पिरिट गाइड के मैसेजेस का लाभ उठाइएगा, अपने स्पिरिट गाइड को थैंक यू कहना नहीं भूलिएगा कमेंट बॉक्स में। आपका आने वाला समय बहुत बहुत शुभ हो। Thank you so very much. God bless you all.